Hello everyone, I welcome to all of in this video. इस वीडियो में हम MCQs On Terminologies जो कि आपकी लीगल टर्म्स होती हैं, हाई कोर्ट में यूज़ की जाती हैं। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की अगर हम बात करें, जूनियर असिस्टेंट के जो सिलेबस है, स्टेनो का सिलेबस हो, तो उसमें ये चीज़ें दी गई हैं कि आपको लीगल टर्म्स भी पढ़नी है जो कि कोर्ट के ऑफिशियल वर्क में यूज़ की जाती हैं। तो उसके ऊपर हम आपके लिए लेक्चर नंबर वन लेके आए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके लिए, ताकि आपको भी इसमें थोड़ा सा आइडिया आपको हो जाए। देखो, इसमें अगर देखा जाए तो टर्म बहुत ज़्यादा होती हैं, तो हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स को लिया है, तो आपके सामने हम MCQs की फॉर्म में उनको लेके आए हैं। तो चलिए करते हैं लेक्चर को स्टार्ट। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। जूनियर असिस्टेंट हाई कोर्ट की अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ताकि वीडियो जब भी नेक्स्ट पार्ट जब भी अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले रिसीव हो जाए। J&K High Court का जो एक मैं आपको बोलूँ कि बेसिक जो एक जनरल नॉलेज है जिसको हम बोलेंगे, उसके ऊपर मैंने पांच वीडियो हमने अपलोड कर दी हैं अभी तक। तो अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको J&K High Court का एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिसमें जम्मू कश्मीर का हाई कोर्ट की जितनी क्लासेस होंगी सभी एक ही प्लेलिस्ट में हम अपलोड करते रहेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following terms means the cancel और रिपील एनी ऑर्डर और रूल। किसी भी ऑर्डर को, किसी भी रूल को हम रिपील कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकते हैं, या तो उसमें कुछ अमेंडमेंट भी ला सकते हैं। तो बताइएगा कौन सा इनमें से है कि अब्यूज़ करना, एब्रोगेट करना, अब्स्ट्रक्ट करना या फिर डिस्ट्रॉय करना। डिस्ट्रॉय तो एक नॉर्मल टर्म हो जाती है, बट अगर अकॉर्डिंग टू the law अगर लीगल टर्म में देखें तो एब्रोगेट जो होता है इसका मतलब ये होता है कि किसी भी चीज़ को कैंसिल करना, किसी ऑर्डर को, किसी रूल को ख़त्म करना। जैसे कि 370 को हमारे जम्मू कश्मीर से एब्रोगेट किया गया था, तो बस वही चीज़ जो है इसका ही यही मतलब है। ओके, नेक्स्ट टर्म पे देखते हैं कि an act of the defender that gives a plentiful reasonable fear of the defender. Defender देखो कि एक डिफेंडर जो है that gives a plentiful reasonable fear of the defender, कह सकते हो कि किसी को डैमेज करना या किसी को हार्म करना, किसी को मारना या कुछ ऐसा, ये वाली जो टर्म है बैटरी करके, तो किसी को इन्फ्लिक्ट बैटरी यानी कि किसी को धोखा दे के उसको मारना, कुछ भी कह सकते हो, तो उसका मतलब होता है असाल्ट का। तो असाल्ट एक ऐसी टर्म है जिसका ये मतलब होता है कि किसी को हार्म करना या किसी को डैमेज पहुंचाना, ओके, धोखाधड़ी में रख के। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि dash terms to refer proof of extrinsic extrinsic evidence. Proof होना चाहिए आपको किसी चीज़ का, ऑथेंटिकेशन बोलेंगे, अवॉर्डमेंट बोलेंगे, अटेस्टेशन या फिर बैड फेथ बोलेंगे। तो दैट इज़ ऑथेंटिकेशन. ऑथेंटिकेशन का मतलब आप सभी को पता ही है इसके बारे में कि चीज़ का प्रूफ होना कि ये चीज़ वैलिड है कि नहीं है, है तो इसके प्रूफ आप बताएं ज़रा, इसके एविडेंसेस क्या हैं, ये सारी चीज़ें ऑथेंटिकेशन पे हैं। उसके बाद आते हैं कि अटैचमेंट क्या है।
अटैचमेंट टर्म जो है इनमें से कौन सी बता रही है हम कि लीगल प्रोसेस। देखो इसका आंसर मैंने फ्रंट पे रखा था तो आपके लिए होमवर्क है। अटैचमेंट का मतलब आपने इन्हीं में से कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका आंसर क्या होगा, और वीडियो का फीडबैक ज़रूर देना है कि वीडियो आपको ये कैसा लग रहा है। Assumpsit a legal term that refers to, assumpsit का मतलब यहाँ पे क्या है? One who make an assignment, voluntary transfer of right to property, या फिर प्रॉमिस और contract that can be enforced in a court of law. देखो कोई प्रॉमिस या फिर कंट्रैक्ट जिसको बोलते हैं, we can say कि एग्रीमेंट जिसको बोलते हैं, वो करना, कोर्ट के सामने ये चीज़ लिख के देना कि हाँ इस चीज़ का मैं आपके यहाँ तक कंट्रैक्ट साइन कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें जो होती हैं अजम्पसिट जो एक टर्म है इसके अकॉर्डिंग ये चीज़ रहती है। नेक्स्ट देखिएगा, a written statement confirmed by the oath and affirmation refers to. देखो एक रिटन स्टेटमेंट होती है, आपने बोला कि आ, आई आपका नाम लिखा कि ये मैं सब कुछ लिख रहा हूँ, मैं यहाँ से रहता हूँ, मेरे पेरेंट्स का ये नाम है, मेरा एड्रेस ये है, तो कुछ आप वहाँ पे इंफॉर्मेशन देते हो, अपनी डिक्लेरेशन जिसको हम बोलते हैं वो पूरी डिक्लेरेशन देते हो, तो we can say get कि उसको हम क्या बोलते हैं, एफिडेविट बोलते हैं। ओके, सो इस तरह की टर्म्स जो हैं आपको जो एक सिलेबस में दी गई हैं, इस तरह से टर्म पूछे जाएंगे आपसे। Which of the following legal terms means attestation? Attestation का यहाँ पे क्या मतलब है? लैक ऑफ ऑनेस्टी है, to give personal property to another, या फिर authentication with the witness. Yes, authentication with the witness is the right option. Attestation का मतलब हो गया कि ऑथेंटिकेट भी होना चाहिए और साथ में कोई विटनेस भी होना चाहिए, तब उसको अटेस्टेशन बोला जाएगा। What does the ante mean in law? Ante का मतलब कोर्ट में अगर देखा जाए तो क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है बिफोर और अर्ली, यहाँ पे बहुत ऑप्शन ए और सी हो जाते हैं। एंटी का मतलब हो गया पहले या फिर कह सकते हो अर्ली। उसके बाद नेक्स्ट बैड फेथ यहाँ पे क्या बताता है कि बैड फेथ यहाँ पे लीगल टर्म के बारे में बताता है। सो लीगल टर्म तो है ही, बट बैड फेथ का मतलब यहाँ पे है कि लैक ऑफ ऑनेस्टी की बात करता है कि जिसमें विश्वास ना हो, विश्वासघाती किस कह सकते हो। उसके बाद next question, temporary release of defendant from custody. किसी डिफेंडेंट को रिलीज करवाना कस्टडी से, टेम्पररी रिलीज जिसको बोलते हैं, उसका मतलब क्या होता है? वैली होता है, वेल होता है, वैंस होता है, बैरिस्टर होता है। तो right option will be the B option, bail करवाना जिसको बोलते हैं, ज़मानत करवाना, ठीक है। तो ये एक टेम्पररी रिलीज होता है डिफेंडेंट फ्रॉम the custody से। ओके, सो इस वीडियो में हमने टेन क्वेश्चन किए। इसका फीडबैक आपने कमेंट बॉक्स में बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा है। तो क्वेश्चन जो मैंने आपके लिए होमवर्क में रखा है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि लीगल टर्म अटैचमेंट का मतलब क्या होता है। तो इसका आंसर आपने जो भी होगा कमेंट बॉक्स में सभी स्टूडेंट बताएंगे। सो बाय, टेक केयर। इस वीडियो में इतना ही रखेंगे, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, और बाकी के लेक्चर देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए।